Hello everyone, welcome to Jay Academy. बच्चों, सारे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को एक बार फिर से thank you है कि टेन के हमारा परिवार हो चुका है। एंड उसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है मेरे को डिस्कस करनी है, because कल मैंने ये सेलिब्रेशन अपने ऑफलाइन बच्चों के साथ भी किया, तो कहीं ना कहीं मेरे को वहाँ से जो चीज़ें लगी तो मुझे लगा शायद ऑनलाइन वाले बच्चों की भी वो समस्या है। और क्या समस्या है उसके बारे में बात करेंगे। पहला तो यही कि सर राजस्थान का ADMIT CARD कब आएगा, और ADMIT CARD से पहले क्वेश्चन मार्क आ जाता है हमारे साथ, हमारा एग्जाम कब होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। बेटा मैं आपसे सिंपल से एक बात बोलूंगा, जब महाराष्ट्र का एग्जाम होता है तब भी मैंने बच्चों को ये चीज़ बोली थी कि एग्जाम आप नहीं करवा रहे, एग्जाम मैं नहीं करवा रहा, एग्जाम करवा रही हमारी राजस्थान यूनिवर्सिटी। अब वो एग्जाम कितना डिले करती है, कितना जल्दी करती है, वो सारी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये बात आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। आप ये भी जानते हैं कि एग्जाम जितना लेट होगा उतना बेनिफिट हमारे लिए है। जैसे झारखंड के बच्चों को बेनिफिट मिला, अभी दो तारीख को उनका स्टे निकलेगा कल, एंड then फिर आगे क्या पता EXAM DATE कब आएगी, अदरवाइज उनका EXAM DATE हुए हुए अभी पंद्रह दिन हो चुके होते। लेकिन सोचो कि आज आपको बेचैनी हो रही है, लेकिन अगर कल आपको पता चले, कल आपका एग्जाम है, आज पता चले कि नहीं यार एग्जाम आपका पंद्रह दिन आगे चला गया, तो आप में जोश आता है, जुनून आ जाता है कि यार पंद्रह दिन है मैं एग्जाम निकाल सकता हूँ, तो फिर से अपने को लगना है। ये चीज़ आपको, आपको अपने माइंड में रखनी है। अब आप करोगे क्या, सिंपल सी बात है कि आपको एग्जाम कब होगा कब नहीं होगा उससे थोड़ा सा रिलैक्स रहो, ये क्वेश्चन मार्क मत लेके आओ, because ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, छोटी न्यूज़ नहीं है। जब भी एग्जाम होगा डेफिनेटली आपको एग्जाम होने से पहले पता चल जाएगा। ऐसा नहीं है कि सर हम पढ़ते रह जाएं, क्या पता एग्जाम हो जाए हमको पता भी नहीं चले, ऐसा तो नहीं हो सकता बेटा। थोड़ा प्रैक्टिकल सोचना है इस मामले में। बट फिर भी एक डाउट होता है तो मैं आपको डेडलाइन दे देता हूँ कि Jay Academy आपके साथ हर जगह खड़ी है, ऑफलाइन भी खड़ी है ऑफलाइन के बच्चों के लिए, और ऑनलाइन भी खड़ी है ऑनलाइन के बच्चों के लिए। जब भी आपको अनाउंस हो जाएगा कि हाँ एग्जाम जो है वो कब हो रहा है, आपको डेफिनेटली हर माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, मेरे पास में बच्चे हैं मैं बात करता हूँ उनसे, तो उन सारे तमाम बच्चों से मैं बात करूंगा, सारी बातें होती रहेगी। उन बच्चों से भी मैं बात कर सकता हूँ व्हाट्सएप के माध्यम से। टेलीग्राम है हमारे पास में, टेलीग्राम से भी बातें होती रहेगी, मैं उनसे भी उन जवाब दे दूंगा। आपको वाईटी पे यानी यूट्यूब पे आपको सेपरेटली वीडियो मिल जाएगा, आप कहीं पे भी नहीं बेटा मिस कर पाओगे इस न्यूज़ को। तो इस बात को लेकर टेंशन, इस बात को लेकर परेशान होना ही क्यों है अपने को, सिंपल सीधा कॉन्सेप्ट है अपना, क्यों परेशान होना अपने को। तो एग्जाम कब होगा वो इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, बट फिर भी सर एक, एक डेडलाइन मिल जाती है हमको जिससे हम प्रिपरेशन बढ़िया कर पाते हैं। I understand, I completely understand कि आप इस बात से सहमत हो कि सर हमको एक रेखा मिल जाती है, एक लाइन मिल जाती है कि सर हाँ यहाँ से अब हमारे पास में इतने दिन हैं, हम कैसे प्रिपरेशन करें। तो बेटा आपको जुलाई एंडिंग, मैंने आपको बोला था कि जुलाई एंडिंग में आपका एग्जाम होगा। अब आप ये मान के चलो कि छब्बीस से लेके थर्टी फर्स्ट एक डेडलाइन आप डाल सकते हो, ठीक है। ये नहीं तो करीब करीब मैंने आपको बोला था कि अगस्त का फर्स्ट वीक जो है वहां पे एग्जाम होने की पॉसिबिलिटीज है। जैसे मेरे पास में कुछ बच्चों ने बोला कि सर एग्जाम जो है वो कुछ लोग बोल रहे हैं अक्टूबर में होगा, वो इसलिए बोल रहे हैं बिकॉज 2022 2021 का जो डेटा उन्होंने देखा उसके हिसाब से वो बोल रहे हैं। बट बेटा आपको भी पता है कि 2020 में जब कोविड आया एंड वो आगे भी प्रोसीड हुआ, उसकी वजह से क्या हुआ, सारे इंडिया के सारे एजुकेशन जो डिपार्टमेंट थे उन्होंने अपने आप को शिफ्ट किया, क्योंकि पेंडेमिक में कहीं एजुकेशन हो ही नहीं पा रही थी। तो अब उस चीज़ को वापस रिकवर करने का सही टाइम आ गया। और ये आपने देखा है कि RUHS जो कि सितंबर के आसपास, अगस्त के आसपास या जुलाई के आसपास फॉर्म निकालता था अपना, उसने वो फॉर्म मई में निकाल दिए। जून में सब कुछ सारा सिलसिला खत्म हो गया, प्रिपरेशन के लिए आपको मौका मिला। अब आपको ये देखना है कि जब वो खुद पहले से प्रिपेयर हो रहा है इस बैकलॉग को कंप्लीट करने के लिए, तो कहीं ना कहीं एग्जाम सही समय पे होंगे। तो एग्जाम आपका जुलाई एंड में या अगस्त फर्स्ट वीक में होगा। क्लियर है? सेकंड चीज बेटा, राजस्थान यूनिवर्सिटी को और भी बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट करवाने होते हैं, तो दैट्स वाई थोड़ा सा बर्डन भी रहता है, अपने को उसका टाइम मिला हुआ है। अब मैंने आपको डेडलाइन बता दी कि आपके पास में एंड ऑफ द जुलाई या फिर अर्ली जो फर्स्ट वीक है अगस्त का वो आपके पास रहेगा, तो आपको डेडलाइन मिल गई। अब आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। प्रिपरेशन कहाँ से कैसे करें सर, ये बात समझ में नहीं आ रही। फिर से मैं आपको बोलूँगा, जय अकेडमी आपके साथ में हर वक्त खड़ी है, हर टाइम पर खड़ी है। आपका टेस्ट सीरीज से लेके एमसीक्यू तक, मैं हमेशा बोलता हूँ double T S, theory test and हमारे पास में आता है फिर सिलेक्शन कि आप कैसे करोगे। आपको ये चीज़ें बार बार रिपीट करनी है, ठीक है। आपको यहाँ पे मॉर्निंग में थ्योरी, देन टेस्ट, सॉल्यूशन और सिलेक्शन, सिंपल सही सा कॉन्सेप्ट है अपना। आपको वही चीज़ें पढ़नी है कि जो आपको सिलेक्शन दे, आपकी लाइफ को ईजी करे, टेंशन नहीं लेना है। एडमिट कार्ड का मैंने आपको फंडा क्लियर किया कि एडमिट कार्ड कब है, क्या है, क्लियर है। एग्जाम का मैंने आपको क्लियर किया कि एग्जाम कब होगा आपका, तो एंड ऑफ द जुलाई के अंदर आपका एग्जाम हो जाएगा, क्लियर है। आई थिंक अब आपको एक डेडलाइन मिल चुकी है जी कि हाँ सर, अब हमको ये भागना नहीं है कि सर हम अननेसेसरी न्यूज़ देखें, हम अननेसेसरी अपना टाइम वेस्ट करें, यूट्यूब पे उसका वीडियो देखा, इसका वीडियो देखा, ये टेलीग्राम ज्वाइन किया, ये व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन किया, क्यों? सिर्फ इस चीज़ के लिए कि सर हमको न्यूज़ मिल जाए कि एग्जाम कब होगा। बेटा ये छोटी सी चीज़ नहीं है, ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ होगी और आपको पता चल जाएगा आपके एग्जाम से पहले। ये बात थोड़ा समझने की कोशिश करो। तो अननेसेसरी आप अपना टाइम वेस्ट करोगे, उससे इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आप को यूटिलाइज करो अपनी एजुकेशन के लिए। बिकॉज व्हाट्सएप, टेलीग्राम, वाईटी यानी यूट्यूब, इन तीनों माध्यम से मैं आपसे कांटेक्ट में हूँ। मैं पर्सनली आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि RUHS का फॉर्म आ चुका है, सॉरी RUHS का जो एडमिट कार्ड है वो आ चुका है, एग्जाम डेट आ चुकी है, ये डेफिनेटली मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। और आपको भी पता है बेटा, एडमिट कार्ड से पहले आपके पास में आएगी क्या, एग्जाम की डेट। और मैं खुद बताऊंगा आपको कि एग्जाम की डेट क्यों आई, क्यों बताऊंगा आपको, बिकॉज हमने जो टेस्ट सीरीज प्लान की है उसको भी वापस से रीस्केड्यूल करना पड़ेगा। तो आपसे ज़्यादा लोड तो मेरा है, तो आप मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। तो आप इस बात से बेफिक्र रहो कि सर हम पढ़ाई करते रह जाएं और क्या पता हम इस न्यूज़ के चक्कर में हम बस पढ़ते रह जाएं, एग्जाम हो भी जाए, ऐसा कभी नहीं होगा, ना मैं होने दूंगा। तो एग्जाम कब है मैंने आपको बता दिया कि करीब करीब आपका एंड ऑफ द जुलाई के अंदर होगा, अक्टूबर में कोई एग्जाम नहीं है और थोड़ा सा लेट खींचता भी है तो आपका अगस्त फर्स्ट वीक में हो जाएगा। उससे पहले अगर RUHS प्रिपेयर करता है डेफिनेटली आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, बट प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। मैंने बोला था, आप देखो कि bsc nursing का आप बात करें एम्स का, तो एम्स का एग्जाम मैंने बोला था कि उसका जो रिजल्ट है वो आपको 28 तारीख के 30 तारीख के आसपास दिखेगा। मैंने बोला था, मैंने ये नहीं बोला था कि आपका एग्जाम जो है पैरामेडिकल से पहले हो जाएगा। क्यों नहीं होगा बेटा? क्योंकि एम्स ने क्या किया, आप थोड़ा प्रैक्टिकलिटी सोचो, एम्स ने इसी बार क्या किया, पैरामेडिकल और बीएससी नर्सिंग एग्जाम अलग किए। अब बेटा उसके बाद में बॉडी जो कंडक्ट करवाती है वो तो एक ही है, आदमी उसके पास उतना ही एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए, तो वो अलग अलग काम कैसे करवा पाएगा? तो उन्होंने क्या किया, पैरामेडिकल का भी रिजल्ट, पैरामेडिकल का भी एग्जाम करवा दिया, बीएससी का करवा दिया, एंड देन फिर रिजल्ट निकाला। सेम RUHS के बाद भी बेटा वर्कलोड होते हैं। तो अब इसका भी क्या फंडा है कि ये कोविड की वजह से जो बैकलॉग आया उसको वापस सही करेगा और जुलाई के एंड में आपका अगस्त करवाने की पॉसिबिलिटीज है। और जितना लेट हो उतना अच्छा अपने, तो जितना लेट हो उतना अच्छा। क्यों बेटा, रीजन बता रहा हूँ। महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, इन सब के जो बच्चे हैं ना, उन सबने राजस्थान के फॉर्म भर रखे हैं। राजस्थान में करीब करीब बेटा नब्बे हजार फॉर्म भरे गए हैं, ध्यान रखिएगा, करीब करीब। और आप ये मान के चलो कि 45,000 तो फॉर्म पहले ही भर दिए गए थे। पहले मतलब क्या, ये राजस्थान के बच्चे हैं, मैं कंपटीशन समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको। अब आप समझो करीब करीब तीस हजार इस पैंतालीस के बाद में वो बच्चे हैं जो अदर स्टेट के हैं, और ये वो घायल शेर और घायल शेरनियां जिसका अपने स्टेट में एग्जाम नहीं हुआ है, इनको मौका मिलना है। उनको पता चल गया एक एग्जाम दे चुके हैं, एक गड्ढे में गिर चुके हैं, अब इनको पता है मेरे को एक महीना और मिल जाए ना, मैं जी जान लगा दूंगी, जी जान लगा दूंगा। ये वो बच्चे हैं। तो ये कंपटीशन के लिए है आपका, ये कंपटीशन है। बट इनका माइनस पॉइंट क्या है कि राजस्थान इनका डोमिसाइल स्टेट नहीं है और आप लोगों का राजस्थान डोमिसाइल स्टेट है। ये आपका प्लस पॉइंट है, यहां से आपको आगे जाना है, ये बात आप ध्यान रखो। तो एग्जाम जितना लेट होगा अपने को रिलैक्स रहना है, अपने को अपनी पढ़ाई करनी है। ये फालतू में यूट्यूब पे उधर गए, यहाँ उधर गए, बस एग्जाम की डेट जाने के लिए। आप मेरे को सिंपल से क्वेश्चन का जवाब दे दो, अगर आपको RUHS कल नोटिस निकाल देता है एग्जाम की डेट पांच अगस्त है, क्या हो जाएगा? थोड़ा खुद सोचो क्या हो जाएगा, आपकी प्रिपरेशन में क्या फर्क पड़ जाएगा उससे। या RUHS ने बोल दिया एग्जाम की डेट आपकी बारह जुलाई है, क्या फर्क पड़ जाएगा उससे? हाथ पैर फूल जाएंगे। बारह जुलाई बोल दिया तो, पंद्रह अगस्त बोल दिया तो रिलैक्स हो जाएंगे हम। दोनों ही सूरतों में हमारा नुकसान है। तो बेसिकली बस अपने को क्या करना है, अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है, क्योंकि सबसे बेस्ट ऑप्शन मैंने आपको सेलेक्ट करके दिया है। बाकी बेटा देखो, एक टीचर का काम, एक गाइडर का काम सिर्फ इतना होता है आपको गाइड करना, प्रॉपर चलना आपको है। बस ये जो माध्यम है ना मेरे पास में, व्हाट्सएप के ब्रॉडकास्ट हो गए, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब हो गया मेरा, मैं बस कोशिश करता हूँ कि मैं आपको बांध के रखूं। जैसे मैं ऑफलाइन बच्चों पे कंप्लीट कंट्रोल रखता हूँ, कंप्लीट मतलब मैं कई बार मुझे लगता है कि उनके माँ और बाप भी मैं ही हूँ, क्योंकि जनरली बेटा क्या होता है कि मैं उनको पूरा कंट्रोल रखता है कि हाँ आपको करना क्या है, कैसे करना है, मैं हर चीज़ कंट्रोल करता हूँ। तो वैसे ही जो व्हाट्सएप के ब्रॉडकास्ट में जो बच्चे हैं ना, उनसे पर्सनली सेम चीज़ यही होती है। मैं उनसे दो दो बजे भी बोलता हूँ बेटा नोट्स क्यों नहीं आए आज आपके, आप क्यों एब्सेंट थे वहाँ पे। तो एक बच्चों के मन में थोड़ा सा डर रहता है, और वो डर नहीं है, वो ड्राइविंग फोर्स है आपका, वो आपको आगे चलाएगा, वो आपको सिलेक्शन तक लेके जाएगा। वरना हिम्मतें टूटती है, मेरी भी टूटती है, मुझे भी किसी ने ड्राइविंग फोर्स करके मैं आज इस प्लेटफॉर्म पे आया हूँ। बस मैं भी चाहता हूँ कि आपकी वो जो हिम्मत टूटे ना, वो मैं टूटने ना दूँ, मैं उसको बांध दूँ। तो इसलिए आपको बस फोकस करना अपने आप पे, ना कि एडमिट कार्ड रिजल्ट कब आएगा, क्या होगा, एग्जाम कब होगा, वो सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्म कर दी जाएगी। बाकी मैंने आपको बता दिया कि कब क्या चीज़ें होगी बेटा जी, ठीक है। तो आई थिंक रिलैक्स रहो आराम से, जब भी डेट आएगी आपको अनाउंस कर दिया जाएगा, तो टेंशन नहीं लेना है, पढ़ाई करते रहना है।